नाली निर्माड कर रही कमपनी की बड़ी लापरवाही उजागर हुई है जिसके चलते एक व्रिद्ध की जान आफत में फस गई दरसल उत्तर प्रदेश के probabil के रहने बाले बाबूलाल वर्तमान में सीधी जिले के रामपु नैकिन में रहकर मजदूरी करता है बाबूलाल रात्री में दस बजे अपने घर में सो गया और सुबे वे गढ़े में मिला द्रसल बाबुलाल जिस कमरे में सोया था उस कमरे के सामने से नाली की निर्माड के लिए JCB के द्वारा खुदाई की गई थी जिसकी जानकारी बाबुलाल को नहीं थी बाबुलाल जब सोया तो सडक बराबर थी लेकिन सुबह उठा तो JCB मसीन नाली खोद कर जा चुकी थी जिसमें वे समा गया और गंभीर रूप से घायल हो गया सुबह परिवार के लोग उठे और बागोलाल को नाली में पड़ा देखा जिसके बाद उपचार की नी अस्पताल पहुचाया घायल की हालत गंभीर होने के चलते संजय गांधी अस्पताल रीवार रेफर कर दिया गया है घायल के परजनों ने बताया कि नाली की जानकारी ना होने के चलते रात्री में नाले में गिरा और घायल हो गया पाइब डाल लिए और उसे घिर ने जैसे भी कब खोदी है रात में जैसे दस बजे रात तक भूग अब तो नहीं दिया खोड़ा गड़ा खोड़ा था और निकले पिसाब करने में उसमें पैर पढ़ गये इंको मालूम नहीं था इंको मालूम नहीं तो ये गड़्डेम क्या नाम है और कहां के रहने वाले हैं और अभी बर्तमान में कहां रह रहे हैं रामपूर में रहे हैं काम करनी आएं मल्दूरी हां मापूर सर्व सुविधायोग नैशनल हॉस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और ऑपरेशन की सुविधा उपलब्थ हैं हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाप आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकले की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर अस्थी रोप एंडोस्कोपी लैप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब है आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860288599 पर